हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं PHP के अंदर do while loop के बारे में। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा do while loop काम कैसे करता है, इसके सिंटैक्स को समझेंगे, कुछ एग्जांपल्स रन करके देखेंगे, इंटरव्यू क्वेश्चंस भी डिस्कस करने वाले हैं। और मैं आपको यहाँ पे ये भी बताऊंगा do while loop के अंदर, While loop के अंदर और फॉर लूप के अंदर, इन तीनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है। ऑलराइट, एंड ये हमारी PHP की Playlist है, 32 वीडियोस आ चुकी हैं और भी बहुत सारे वीडियोस आएंगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल करवा दिया गया है और एक प्रोजेक्ट भी आने वाला है इन सारे वीडियोस के बाद में, और हर एक टॉपिक के साथ में इंटरव्यू क्वेश्चन भी कवर कर रहे हैं जो आपकी काफी हेल्प करने वाले हैं इंटरव्यूज के अंदर। अच्छा, एक चीज और मैं आपको बता देता हूं, अगर आपको ये नहीं पता ना कि लूप्स क्या होते हैं तो आप इस Playlist के अंदर वीडियो नंबर 28 देख लेना, वहां पे मैंने अच्छा खासा डिस्कशन करा है लूप के ऊपर और इसका कहाँ यूज करते हैं, कैसे यूज करते हैं, उसके बारे में मैं आपको, मैंने आपको बताया। यह थ्योरेटिकल पार्ट है बट काफी यूजफुल है जिनको ये नहीं पता कि लूप्स क्या होते हैं। अगर आपको बेसिक आइडिया है लूप्स का तो आप इसी पार्ट से कंटिन्यू कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। ठीक है, अब बात करते हैं While loop काम कैसे करता है। देखो, किसी भी लूप के अंदर तीन चीजें काफी इंपॉर्टेंट होती हैं। पहली चीज होती है कि लूप की इनिशियलाइजेशन कहां से होगी, यानी कि लूप स्टार्ट कहां से होगा, उसके बाद में उसकी कंडीशन यानी कि वो लूप कहां तक चलेगा, उसके बाद में उसके अंदर इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट। जो बाकी सारे लूप्स होते हैं ना, उनके अंदर कंडीशन पहले आती है और इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट बाद में आता है। बट do while loop जिसकी हम लोग अभी बात करने वाले हैं, उसमें क्या होता है, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट पहले होता है और कंडीशन बाद में आती है। और अगर आप बात करते हो फॉर लूप की और While loop की, उनके अंदर क्या होता है कि पहले इनिशियलाइजेशन होती है वैल्यू की, बाद में कंडीशन आती है और इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट बाद में होता है। तो आप ये कह सकते हो जो सेकंड और थर्ड स्टेप्स होते हैं ना, ये स्वैप हो गए हैं do while loop के अंदर। मैं आपको सिंटेक्स भी दिखा देता हूं एक बार के लिए। हम लोग चलते हैं यहाँ पे While loop में। देखो यहाँ पे क्या है, कंडीशन हमारे पास पहले है, राइट। जैसे हम लोग While loop लिखना स्टार्ट करते हैं, कंडीशन हमारे पास पहले है, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट बाद में है। सेम अगर हम लोग यहाँ पे आते हैं फॉर लूप के अंदर, यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या होता है, पहले इनिशियलाइजेशन है, उसके बाद में यहाँ पे कंडीशन है एंड then increment या डिक्रीमेंट जो भी करना होता है। बट do while के अंदर क्या होता है, कंडीशन सबसे लास्ट में आती है, यही एक फर्क होता है। और इसका ना एक छोटा सा इफेक्ट भी पड़ता है आप जब कोड को रन करते हो, लूप को रन करते हो, वो क्या आपको पता चलेगा जब आप कोड रन कर चुके होगे, यानी एक छोटा सा प्रोग्राम लिख चुके होगे। अब मैं क्या करता हूं, एक फाइल क्रिएट करता हूं और उसका नाम रखता हूं do while loop dot P H P. इसमें PHP का एक टैग लगाएंगे सिंपली। Then हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, इसकी इनिशियल वैल्यू डिक्लेयर कर देते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे कर देता हूँ नम जीरो, इनिशियल वैल्यू क्या है इसकी जीरो, और मैं यहाँ पे करता हूँ डू, यानी कि क्या करना है यहाँ पे लिख दो, और कब तक करना है वो यहाँ पे लिख दो। ठीक है, यहाँ पे हमारा इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट और लॉजिकल आ जाएगा, यहाँ पे हमारी कंडीशन आ जाएगी। ठीक है, सो मैं सबसे पहले तो क्या करूंगा, यहाँ पे जो भी मुझे करना होगा यानी कि मेरा लॉजिक होगा, बट अभी मैं ज्यादा लॉजिक पे फोकस नहीं करूंगा, इसी को समझ रहे हैं तो जस्ट मैं प्रिंट ही करवाऊंगा। तो मैं यहाँ पे एको कर, एको कर देता हूँ current loop value is, और यहाँ पे लिख सकते हो डॉलर नम, ठीक है। उसके बाद में अगर आपको इसमें इंक्रीमेंट करना है, डिक्रीमेंट करना है, तो हम लोग इसमें बेसिकली इंक्रीमेंट करेंगे, यहाँ पे लगाएंगे डॉलर नम प्लस प्लस, ठीक है। और यहाँ पे कंडीशन कब तक चलेगा ये लूप, जब तक हमारा जो नम है वो छोटा होगा दस से तब तक चलेगा, यानी कि जीरो से लेके one two three four five, यानी कि जब तक दस इसकी वैल्यू नहीं होगी तब तक ये चलता रहेगा। और लास्ट में आप चाहो तो यहाँ पे सेमीकोलन लगा सकते हो। अब इसको हम लोग रन करके देखते हैं, यहाँ पे आएंगे, इसको मैं यहाँ पे रन करता हूँ, तो इसमें क्या हुआ, इसमें अच्छा यहाँ पे लाइन ब्रेक दे देते हैं, लाइन ब्रेक नहीं दिया मैंने, और लाइन ब्रेक देने के लिए क्या कर सकते हैं, सिंपली यहाँ पे बी आर टैग ऐड कर सकते हैं। सिंपल है, ये हम लोगों ने बहुत बार करा दिया, ठीक है। तो सबसे पहली करंट वैल्यू क्या थी, जीरो, और ये कहाँ तक चली, नाइन तक। क्यों, क्योंकि टेन की बेसिकली लेस देन कर रखा था। अगर मैं यहाँ पे इक्वल टू कर देता तो कहाँ तक चलती है, तो ये चलती दस तक, ठीक है। ऑलराइट, तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि इस तरीके से लूप काम करते हैं। इसके अंदर कंडीशन हम लोग लास्ट के अंदर पुट करते हैं, बट इसका एक ड्रॉबैक भी है कई बार जो हम लोगों को फेस करना पड़ता है। जैसे कि इसकी वैल्यू जीरो है, अगर मैं यहाँ पे बोलूं बोलूं कि इसकी वैल्यू ना जीरो तक ही चला दो तो बेसिकली चलना ही नहीं चाहिए, बिकॉज इसकी वैल्यू तो ऑलरेडी जीरो है ना, तो ये चलना ही नहीं चाहिए। बट ये एक बार लूप फिर भी चलेगा, आप यहाँ पे देख सकते हो, राइट। और अगर मैं यहाँ पे इंक्रीमेंट पहले कर दूंगा तो यहाँ पे एक आपको इंक्रीमेंट दिख भी जाएगा, राइट। तो एक बार तो ये डेफिनेटली लूप चलेगा ही चलेगा, कुछ भी कर लो। ये बेसिकली आप कह सकते हो ड्रॉबैक होता है, बट इसका एक्चुअल में यूज भी होता है। आने वाले पार्ट के अंदर हम लोग देखेंगे कि कहाँ पे आप लोगों को फॉर लूप, कहाँ पे While loop और कहाँ पे do while loop use करना चाहिए। मैं अभी इसलिए नहीं बता रहा बिकॉज अभी कंफ्यूज हो जाओगे। अभी के लिए हम लोग बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट के ऊपर जा रहे हैं, फिर इंटरमीडिएट और फिर एडवांस लेवल कॉन्सेप्ट के ऊपर जाएंगे, राइट। सो आई होप आपको आइडिया होगा। इसको आप चाहो तो जैसा हम लोगों ने लास्ट वाले पार्ट के अंदर देखा था ना, While loop के अंदर, यहाँ पे पहले पॉजिटिव के साथ करा था जीरो से लेके टेन तक, फिर टेन से लेके जीरो तक करा था। तो आपके लिए एक छोटा सा टास्क है कि इसको नेगेटिव कैसे रन करोगे, यानी कि दस जैसे जीरो से स्टार्ट करके हम लोगों ने कहां तक चलाया था ये लेस देन इक्वल टू टेन तक। तो आप क्या करो, दस से लेके जीरो तक इस लूप को चलाओ। ये आपके लिए छोटा सा टास्क है, आप आराम से कर लोगे, मुझे पता है। नहीं कर पा रहे हो तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताना, या तो मैं कोड शेयर कर दूंगा, या फिर मैं स्क्रीनशॉट दे दूंगा, या फिर मैं अलग से वीडियो भी बना दूंगा आपके लिए। All right, that's all for this part, and please channel को सब्सक्राइब कर लेना, ये आपके लिए कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। सो प्लीज डू दैट, इससे मुझे बहुत वैल्यू मिलती है, बहुत मोटिवेशन भी मिलता है। और ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर, अगर आप डोनेट करना चाहते हो। Thank you guys, thank you so much.